क्या आपको पता है एक ऐसा पानी जिसे छूते ही सारे जानवर पत्थर में बदल जाते हैं तो आज आप इस वीडियो में कुछ ऐसे ही रेंडम और अमेजिंग फैक्ट के बारों में सुनोगे तो चलते हैं सीधा वीडियो पे इक ऐसा पत्थर जिसने जिलॉजिस्ट को भी हैरान कर दिया जिसका नाम कुमा की नी बैलेंसिंग रॉक है जो फिनलेंड के सीनिक फॉरेश्ट में है उपर वाला पत्थर कुछ इस तरीके से है कि उसका छोटा सा पार्ट इस नीचे वाले पत्थर पे है और बहुत सालों से ये ऐसा ही है इस पत्थर को 30 से 40 लोगों ने भी धक्का दिया तब भी ये टस से मस नहीं हुआ क्या आपको पता है कि इमेल का इंवेट सबसे पहले किस ने और कब किया अगर नहीं पता तो आज पता चल जाएगा रे टॉमलिंसन जो की कम्प्यूटर इंजिनियर थे उन्होंने 1971 को ये इमेल खुद को ही टेस्ट करने के लिए भेज़ा था अगर मैं आपसे बोलू कि ऑस्टेलिया में एक सीग्रेट की कीमत से एक्तिसारी चीज़े आ सकती हैं तो क्या आप नुछ पर यकिन करोगे नहीं ना पर ये सच है ऑस्टेलिया में एक सीग्रेट की कीमत करीबन 1230 रुपे है रेली दिस कंट्री हैस अ हाईएस प्राइस इन आल ओवर दे वर्ल्ट फैक्ट नमर सेग्ट सल्फैमो ग्लोबिनेमिया नाम की एक ऐसी बिमारी जिसके चलते बलड का कलर रेट से ग्रीन में बदल जाता है और बॉड़ी में चेंजिस होना सुरू हो जाता है और इसी डिसक को साइनोसिस बोलते हैं फैक्ट नमर सिक्स इंसान तरक्की करने में हमेशा ही क्यूरियस रहा है और इसी के चलते चाइना में एक पांडा शेफ सोलर फार्म है और इस फार्म में चाइना ने बिलियंस आप डॉलर खर्च किया है जिससे यह इंट्रेस्टिंग और लोगों क एक काटून आता था पिनो चोई नाम का उसमें जब भी वो जूट बोलता था तभी उसकी नाग लंबी हो जाती थी ठीक उसी तरह एक बंदर भी है लॉंग लोज मंकी और उसकी नाग जूट बोलने से लंबी नहीं होती उसकी नाग पचपन से ही ऐसी होती है साइन्टिस् बात कर सकते हैं एक साइन्ट आप सूपर पावर नूस फैक नमर फॉर ट्राइक कलर्ड खैली मीटू जील जो ऐसी दिखती है इन पिक्चर में देखिए आप यह जील तीन कलर की है जिसमें ग्रीन रैड एंड ब्लैक है अमेजिंग बात यह है कि यह लेक यानि जील एक और यह जील जिस जुआला मुखी में बनी है वो जुआला मुखी बहुत सालों से वैसा का वैसा ही है और इसकी हाइट करीबन 1640 मीटर है फैक नमर थ्री जहां चाह वहां रहा यह मॉरल तो आपने सुना ही होगा और इसी का एक एक अग्जामपिल जैसिका कॉक्स जो की एक पाइलेट बट विडाउट एनी हैंड उनके हाथ नहीं है सीब बॉन विडाउट एनी हैंड जैसिका प्लेन उड़ा सकती है साथ ही वो टाइप भी कर सकती है और उनकी टाइपिंग स्पीड 25 वर्ट्स पर मिनट है यह इस बात को प्रूफ करती है कि उड़ने के लिए अंसर जरूर बताना और जिसका आंसर पहले सही निकलेगा मैं उसको अपनी अगली वीडियो में उसका नाम रिवील करूंगा बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना है क्या पता अगली वीडियो में आपका ही नाम हो और आप लोगों की सब्सक्र पच्छर बना देने वाला जील का नाम लेक नेट्रण नेट्रोन लेक अफ्रीका के तंजानिय इलाके में इस्तित है जील नेट्रॣ के चिनारे जगा जगा पर पशु पक्षियों के स्टैचू हैं और वो स्टैचू असली मित्थ पक्षियों के हैं ऐसी कौन सी चीज है जो इने पानी में जाते ही पत्थर बना देती है तो हकीकत में ये नमक और सोड़क का एक मात्र जील है जिसके चलते अलकलाइन का पी एच लेवल 9 से 10 तक हो जाता है इनी सब कारणों से इ पत्थर बन जाते हैं इस लेक पे एक बुक भी लिखी है अक्रॉस दा लेविज लेंड इसे निक ब्रेंड ने लिखी है तो आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट एन सस्क्राइब कीजिए और सेर करना तो बिल्कुल मत जिससे मेरी लेटेस वीडियो का अपडेट आपके पास आ जाए